हेलो स्टुडेंट्स क्लास ओफ अचीवर्स में आपका स्वागत है और इस वीडियो में देखिए सोल्व करेंगे हम इस कोशन को रूट फाइव को नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करना है यह वाले को अब देखिए रूट फाइव जो है एक रैशनल नंबर है और इसका कोई एंड नहीं होता है ठीक है तो अब इसको नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करने से पहले आपको एक चीज़ समझनी पड़े वह पाइथागोरस थियोरम, देखिए ये राइट एंगल, ट्रेंगल में लगती है, हाइपोटैनिस और बेस और ये हाइट, तो इसको L से रिप्रेजेंट कर लो, ये R और ये H, तो ये जो पाइथागोरस थियोरम जो क्या कहती है, कि हाइपोटैनिस का स्क्वेर जो होगा, बाकी जो दोनों साइडें हैं, उनको इस स्क्वेर के सम के बराबर होगा, तो L स्क्वेर इसको अगर 2 सेंटीमिटर मान ले, और हाइट जो इसको 1 सेंटीमिटर मान ले, तो 2 का स्क्वेर क्या होगा, 4 और 1 का स्क्वेर 1 is equal to 5, तो L स्क्वेर बराबर है 5 के, तो L is equal to root 5, तो ये हमारा root 5 आ गया, अगर ये 2 सेंटीमिटर और ये 1 सेंटीमिटर का हुआ तो, तो अब हमें यही ट्राइंगल को बनाना है, मैं इसी से बना लेता हूँ, यहाँ पर दिखिए, ये रहा हमारा 2 सेंटीमिटर, और 1 सेंटीमिटर का, प्रपेंडिकुलर, जुरूरी नहीं है, 1 सेंटीमिटर का ही लेना है, आप इन चीज में भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, उसमें थोड़ा बढ़ाएगा, तो ज्यादा क्लियर दिखिए, यहाँ पर जैसे छोटा दिख रहा है, तो यह 90 डिगरी का है, अब इसको मिला दीजिए, यहाँ से यहाँ तक, यह, तो यह ट्रेंगल बन गया हमारा A, B, C ट्रेंगल, ठीक है, अब हमें तो नंबर लाइन में रिपरजेंट करना है, तो करना क्या पढ़एगा, देखिए, कमपास लीजिए, आर्क बना दिने नीचे, यहाँ तक में, इस तरह से आर्क बना दी, अब इस आर्क को इस नंबर लाइन के साथ में रिपरजेंट करना है, देखिए, यहाँ पर मतलब मीट करना है, जहाँ पर यह मीट कर रही है, यहाँ पर मीट कर रही है, देखो, यह हो गया हमारा रूट फाइव ठीक है तो इसको नाम देतो पॉइंट पी इस तरह से करेंगे रूट फाइव को नंबर लाइन में रिपर्जेंट फिर से बता रहा हूं यहां पे आप जो है जैसे मान लिजिए यह छोटा बन रहा तो आप टू सेंटीमेटर इसकोल टू वन सेंटीमेटर के बराबर होगे तो दो इंच चीज का यह यह एक इंच का यह बीसी ले लिया तो बड़ी आ जाएगा बड़ा हो जाएगा कोई दिखकर नहीं है इसमें फिर तो मुझे रखता आपको समझायोगा किसे और कोसर में डावट होगा तो कमेंट बोक्स में लिख दीजेगा और बाकी बड झाल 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 झाल